नमस्कार दोस्तों, सुबह सुबह की आप सभी को मेरी प्यारी प्यारी नमस्कार। और दोस्तों आप सभी के लिए एक अच्छी वीडियो लेकर आए हैं। और दोस्तों जो ये चैप्टर हम आपके लिए करा रहे हैं जलवायु से संबंधित हैं। दोस्तों हम आपके लिए डेली दो या तीन वीडियो अपलोड कर रहे हैं जीके से संबंधित। और दोस्तों जो हमारा लक्ष्य है, जो आगामी परीक्षा स्टार्ट हो रही है उससे पहले आपकी जो जीके है वो हरियाणा जीके कंप्लीट करानी है। और दोस्तों हम आपके लिए हार्ड प्रश्न डाल रहे हैं इस वीडियो में। और बस हमारी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। दोस्तों साथ के साथ बेल आइकन वाला बटन जरूर प्रेस करें ताकि भविष्य में कोई वीडियो अपलोड करें उसका सीधा नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों मेरा पहला प्रश्न है आप सभी के लिए, हरियाणा में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? दोस्तों ये प्रश्न काफ़ी बार पूछा गया, हरियाणा में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? उपोष्ण स्टेपी जलवायु। दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न, हरियाणा में ग्रीष्म ऋतु का औसत तापमान कितना होता है? ग्रीष्म ऋतु का औसत तापमान कितना होता है? 35 डिग्री सेल्सियस। दोस्तों ये जो मीडियम तापमान होता है मौसम का वो है हरियाणा का, और शीत ऋतु में जो औसत तापमान है वो कितना होता है? 12 डिग्री सेल्सियस। शीत ऋतु में 12 और वैसे आपका ग्रीष्म ऋतु में औसत तापमान 35 डिग्री सेल्सियस। हरियाणा का सबसे अधिक शुष्क जिला कौन सा है? दोस्तों महेंद्रगढ़ हरियाणा का सबसे अधिक शुष्क जिला है। नेक्स्ट प्रश्न, हरियाणा का अर्ध शुष्क जिला है, जो अर्ध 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 शुष्क जिला कौन सा है? हिसार। और शुष्क कौन सा? महेंद्रगढ़। दोस्तों ये प्रश्न पूछा जा सकता है, हरियाणा का सबसे अधिक शुष्क जिला महेंद्रगढ़ और अर्ध शुष्क जिला हिसार। दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हरि नेक्स्ट प्रश्न, हरियाणा का सबसे अधिक आर्द्रता वाला जिला कौन सा है? दोस्तों पंचकुला आर्द्रता वाला जिला है। दोस्तों यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे और काफ़ी प्रश्न यहाँ से पूछे गए हैं। इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए। हरियाणा का सबसे अधिक आर्द्र भूमि वाला क्षेत्र कौन सा है? भिंडावास। और दोस्तों भिंडावास कहाँ पर है? झज्जर झज्जर। दोस्तों भिंडावास में भूरे हंस भी पाए जाते हैं, एक वन्य जीव अभ्यारण्य, और भिंडावास के नाम से एक झील भी है झज्जर के अंदर। हरियाणा का सबसे अधिक गर्मी वाला जिला, जी हाँ दोस्तों हरियाणा की सबसे अधिक गर्मी किस जिले में पड़ती है? हिसार में। और सबसे सर्दी वाला जिला भी हिसार। दोस्तों सबसे अधिक गर्मी भी हिसार में और सबसे अधिक सर्दी भी हिसार में। नेक्स्ट प्रश्न, हरियाणा का सबसे अधिक चमकीली धूप वाला जिला, जी हाँ दोस्तों हरियाणा के किस जिले में सबसे अधिक चमकीली धूप निकलती है? हिसार में। सर्दी भी हिसार में, गर्मी भी हिसार में। और दोस्तों हरियाणा वर्षा का परिसर जो तापमान मतलब जो वर्षा का औसत है वो कितना? 30 से 110 सेंटीमीटर। और हरियाणा वर्षा का औसत 45 सेंटीमीटर। दोस्तों सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है। हरियाणा में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? छछरौली। छछरौली में सबसे अधिक बारिश होती है। छछरौली आपके यमुनानगर में पड़ता है। और हरियाणा का चेरापूंजी किसे कहते हैं? छछरौली। और छछरौली कहाँ पर आपका? यमुनानगर में। नेक्स्ट प्रश्न, हरियाणा में सबसे कम वर्षा वाला स्थान, दोस्तों प्रश्न ये इंपॉर्टेंट है, सबसे कम वर्षा वाला स्थान है लोहारू। और दोस्तों लोहारू से अठारह सौ सत्तावन क्रांति का जो नेता था वो था अमीनुद्दीन। और दोस्तों लोहारू आपका कहाँ पड़ता है? भिवानी में, सबसे कम वर्षा वाला स्थान है। हरियाणा के किस जिले में सबसे अधिक वर्षा होती है? दोस्तों सबसे अधिक वर्षा पंचकुला में होती है। हरियाणा के जिले में सबसे कम वर्षा होती है महेंद्रगढ़ में सबसे कम वर्षा होती है। सबसे कम वर्षा वाला दूसरा जिला सिरसा है। और हरियाणा के किस भाग में सबसे अधिक वर्षा होती है? उत्तरी पूर्वी भाग में, जहाँ पर ये आपकी शिवालिक की पहाड़ियाँ, वहाँ पर सबसे अधिक वर्षा होती है। हरियाणा के किस भाग में सबसे कम वर्षा होती है? दक्षिणी भाग में। और दोस्तों दक्षिणी भाग आपका कहाँ पर है? ये आपके पलवल, फरीदाबाद, मेवात दक्षिणी भाग क्षेत्र में आते हैं, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी। अगला प्रश्न, हरियाणा में सबसे अधिक वर्षा किस मानसून से होती है? हरियाणा में सबसे अधिक जो वर्षा होती है दक्षिणी पूर्वी मानसून से होती है, बंगाल की खाड़ी से होती है। हरियाणा में सबसे कम वर्षा किस मानसून से होती है? दक्षिण पश्चिम मानसून से। हरियाणा में शीतकाल में वर्षा होती है पश्चिम विक्षोभ के कारण। दोस्तों ये अभी जो बारिश हो रही है हरियाणा के अंदर शीतकाल के मौसम में, ये पश्चिमी विक्षोभ के कारण बारिश हो रही है। बार बार जो हरियाणा सर्दी के टाइम में वर्षा होती है, और ये फारस की खाड़ी भी कहते हैं इसे पश्चिमी विक्षोभ को। कई बार यहाँ से प्रश्न पूछा गया। हरियाणा में शीतकाल में होने वाली वर्षा किस स्थानीय नाम से जानी जाती है? मावट, इसे मोहट भी कहते हैं देहाती भाषा में। शीतकाल में होने वाली वर्षा किस स्थानीय नाम से जानी जाती है? मावट। हरियाणा में कौन सा त्यौहार वर्षा ऋतु के आगमन की सूचना देता है? भडलिया नवमी। इंपॉर्टेंट प्रश्न करा रहा हूँ दोस्तों मैं आप सभी को, और आशा करता हूँ आप सभी को ये वीडियो जरूर पसंद आएगी। अगर आप सभी को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल जरूर सब्सक्राइब कर देना एक बार। नेक्स्ट प्रश्न, हरियाणा में वर्षा ऋतु के बाद कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? वर्षा ऋतु के बाद ये आपका तीज, तीज त्यौहार को मनाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, हरियाणा के किस भाग में लू नामक गर्म एवं शुष्क हवाएं चलती हैं? दक्षिण पश्चिम भाग में हरियाणा के लू नामक गर्म और शुष्क हवाएं चलती हैं दक्षिण व दक्षिण पश्चिम भाग में। हरियाणा में जलवायु की विशेषता, ग्रीष्मकाल जो होता है, ग्रीष्मकाल में उच्च तापमान, वाष्पीभवन की अधिकता, आर्द्र और मरुस्थलीय के बीच की जलवायु, ये तीनों ऑप्शन मिलते हैं। और उपरोक्त डी दिए, जो डी ऑप्शन होता है उपरोक्त सही हो सकता है। उपोष्ण कटिबंधीय शुष्क महाद्वीपीय जलवायु। हरियाणा के उत्तरी भागों में पर्वतीय क्षेत्रों में वर्षा होती है 200 सेंटीमीटर। हरियाणा के दक्षिण भाग में अधिकतम वर्षा होती है 25 से 38 सेंटीमीटर। डॉक्टर बालिद मीर कोपन के अनुसार हरियाणा में कितने प्रकार की जलवायु पाई जाती है? दो प्रकार की। ये प्रश्न इंपोर्टेंट है, दो प्रकार की जलवायु पाई जाती है। आर्द्र पोषण शुष्क शीत ऋतु जलवायु भी कहते हैं इसे, और उपोषण स्टेपी जलवायु भी। भौगोलिक दृष्टि से हरियाणा को कितने भागों में बांटा गया है? भौगोलिक दृष्टि से हरियाणा को तीन भागों में बांटा गया है, कुरुक्षेत्र, हरियाणा और भटियाना। दोस्तों ये प्रश्न आपके सामने मैंने जलवायु से संबंधित सारे प्रश्न करा दिए आप सभी को इस वीडियो में। और दोस्तों सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं आने वाले एग्जाम के लिए। और दोस्तों मैं आशा करता हूँ आप सभी को ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप सभी को वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। दोस्तों आप सभी नई वीडियो यहाँ तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।